अगर मुझे दस लाइट गाने मिले और एक सैड सॉन्ग मिले तो मैं दस गाने छोड़ के वो गाने के लिए एक सैड सॉन्ग गाना।
आज तक लोगों को दिल जलता है तो जलने दो याद है।
जलने दे। जी हाँ, जी हाँ,
अम, मेरी बड़ी इच्छा है कि आप थोड़ी देर के लिए इसे गुनगुनाएं, अगर बुरा ना माने तो।
ज़रूर लीजिए, अगर आप कहें तो मैं पूरा गाना सुनाऊंगा आपको।
हम्म। हाँ हाँ ज़रूर सुनाइए।
दिल जलता है तो जलने दे, आंसू न बहा फरियाद ना कर, दिल जलता है तो जलने दे। तू पर्दा नशी का आशिक है, यूं नाम वफा बर्बाद न कर, दिल जलता है तो जलने दे।
मुकेश ने आखिर गीत संगीत के इस जीवन में प्रवेश कैसे किया? उनके पिता क्या चाहते थे? वे क्या बने? उन्हीं के स्वर में सुनिए।
ओह साहब, वो भी एक ड्रीम था। हम एक श-, मेरी सिस्टर की शादी के अंदर साहब गाना गा रहे थे और उसमें दो साहिबान फिल्म के आए हुए थे। तो शादी की बारात को एंटरटेन करने के लिए लड़की वाले भाई हमेशा करते ही हैं, कोई शा-, शराब ला रहा है, कोई कबाब ला रहा है।
जी।
हमारे सामने कहा भाई हारमोनियम लगाओ भाई, गाना वाना गाएंगे। हमने गाना वाना गा दिया साहब। वो दो साहिबान अगले दिन मेरे घर पे आ गए।
ये कोई फ़िल्मी गाना था जो आप गा रहे थे?
जी हाँ, मैं सहगल साहब का गाना गाया था।
अच्छा।
हाँ जी, वहाँ सारी रात गाना बजाना होता रहा।
जी।
अगले दिन वो सवेरे हमारे वालिद साहब से मिलने च-, चले आए। कहने लगे कि साहब आपके साहिबजादे में बड़ी टैलेंट है, तो बहुत अच्छा गाना गाना जानते हैं। हमारे फादर को तो पता ही नहीं था गाना किसे कहते हैं, <laughs> ना हमें पता था, हम मैट्रिक में पढ़ा करते थे। फादर बड़े ताज्जुब हो गए, कहने लगे क्या कह रहे हैं, क्या कौन है ये, कौन लोग हैं ये। मैंने कहा जी ये बड़े फिल्म के बहुत बड़े मशहूर आदमी हैं, इन लोगों को तो। कहने लगे मशहूर वशहूर तो होंगे, ये क्या चाहते हैं तुमसे? तो उन्होंने कहा कि जी इन्हें फिल्म में भेज दीजिए, सहगल से भी बड़ा नाम कमाएंगे।
हम्म।
तो सहगल ही एक नाम था जो हमारे फादर ने सुना था, और तो किसी को जानते जमानते नहीं थे।
हम्म। जी।
तो खैर साहब वो उस वक्त तो उस चीज़ पर रजामंद नहीं हुए। वो फादर ने कहा कि नहीं भाई, हम तो क्लर्क व्लर्क बनवा देंगे अपने लड़के को और ठीक हो जाएगा। तो था वो ऐसा कि नेशनल स्टूडियो के अंदर नलिनी जयवंत को इन्होंने हीरोइन लिया था और उसके लिए एक नए लड़के की तलाश थी उन्हें, और वो चाहते थे कोई सिंगिंग हीरो आए। मगर खैर उस तफे, उस द, उस तरह, उस टाइम तो नहीं, मगर नेक्स्ट टाइम जब उसकी सेकंड पिक्चर नलिनी की स्टार्ट हुई जिसका नाम था निर्दोष, तो दोबारा उन लोगों ने एक टेलीग्राम मुझे दिया मेरे फादर को। मेरे फादर कहने लगे कि भाई अगर इतना वो लोग इसरार कर रहे हैं तो वाकई शायद है तुम्हारे अंदर कोई टैलेंट हो, जाओ अपना मुकद्दर आजमा लो।
हुँ।
खैर साहब हम आए, पिक्चर हो गई फेल, हमें निकाल दिया गया, कंपनी भी बंद हो गई। और पहले तो हमने कुछ दिनों कुछ कभी शेयर ब्रोकर बने, कभी वो ड्राई फ्रूट सेलर बने, कभी कुछ बने, सारे दुनिया भर के धंधे करके इतने मुकद्दर से ये प्रोफेशन उन दिनों में तो शुरू नहीं हुआ था, ये देवकी बोस ने स्टार्ट किया था 1942 के अंदर, प्लेबैक फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया था देवकी बोस ने कैलकटे के अंदर।
अच्छा।
और वो कहते हैं ना जी कि जब मुकद्दर में कुछ लिखवा के लाए हो तो कुछ ना कुछ भगवान ने ऐसा तरीक़ा निकाल दिया कि प्लेबैक सिंगिंग का प्रोफेशन शुरू हो गया और हमारी कुछ थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत शुरुआत हो गई वहाँ पे।
हुँ, हुँ। अच्छा, कभी आपके मन में ये नहीं हुआ कि चलो गाने-वाने को छोड़ो, मैं फ़िल्म का हीरो बन जाऊँ?
मैंने कोशिश करी थी जी, मगर इतना नाकामयाब रहा।
<laughs> ये क्यों? सूरत शक्ल से तो आप बहुत अच्छे लगते हैं, क्या क्या एक्टिंग नहीं हो?
जी नहीं, वो बात ये कि दो डिफरेंट आर्ट हैं और मैंने सोचा कि it is better to be a first class singer than to be a second class actor.
Himanshu Kumar के ये पूछने पर कि उन्हें अपने गीतों में से कौन सा गीत प्रिय है, उनका उत्तर था।
पॉपुलर वॉपुलर तो नहीं जी, मैं आपको एक अच्छा गाना जो मुझे मुझे मेरे दिल को पसंद है वो मैं आपको सुना देता हूँ। जब कोई तुम्हारा हृदय तोड़ दे, तड़पता हुआ जब कोई छोड़ दे, तब तुम मेरे पास आना प्रिय, मेरा दर खुला है खुला ही रहेगा तुम्हारे लिए। कोई जब तुम्हारा हृदय तोड़ दे। अभी तुमको मेरी ज़रूरत नहीं, बहुत चाहने वाले मिल जाएँगे। अभी रूप का एक सागर हो तुम, कमल जितने चाहोगी खिल जाएँगे। दर्पण तुम्हें जब डराने लगे, जवानी भी दामन छुड़ाने लगे, तब तुम मेरे पास आना प्रिय, मेरा सर झुका है, झुका ही रहेगा तुम्हारे लिए।
और मुकेश जी, क्या आप भी ये मानते हैं कि फ़िल्मों में संगीत का एक निश्चित स्थान है और होना चाहिए?
ऐसा है जी कि हिंदुस्तान में अभी तक फ़िल्म के अलावा कोई भी दूसरी एंटरटेनमेंट का कोई दूसरा मीडिया भी शुरू नहीं हुआ। और एंटरटेनमेंट के लिए जब भी आदमी सिनेमा में जाता है तो वो हर एक किस्म की खुशी उसी में चाहना पसंद करता है। वो ये ढूंढता है कि मुझे सैड सॉन्ग भी इसी में मिले, मुझे कव्वाली भी इसी में मिल जाए, मुझे गज़ल भी इसी में मिले, मुझे भजन भी इसी में मिले। मैं हर एक किस्म की खुशी वो उसी में फ़िल्म में जाके और पाना चाहता है।
और इसीलिए जनता की मांग पूरी करने के लिए आप फ़िल्मों में म्यूज़िक देते हैं।
हाँ जी हाँ।
मुकेश जी, जहाँ तक मुझे मालूम है, आप लोगों के गाने अलग से ही रिकॉर्ड कर लिए जाते हैं।
जी। जी। हाँ जी।
यूँ भी कहानी से अक्सर उनका कोई नाता नहीं होता।
जी।
तो ऐसी हालत में आप अपने आप को फ़िल्म का एक भाग समझ पाते हैं या केवल ऐसा गायक जिसका फ़िल्म की कहानी में कोई हिस्सा ही नहीं है?
अक्सर तो ये होता है जी कि ना डायरेक्टर होता से जब हमारी रिकॉर्डिंग होती है और ना प्रोड्यूसर होता, और अगर दोनों होते हैं तो उन्हें पता नहीं होती कि सिचुएशन क्या है। <laughs> मगर खैर कुछ सीरियस फ़िल्म मेकिंग अब शुरू हो गई है और लोग आते हैं, वो सिचुएशन भी बताते हैं, और जब सिचुएशन बताते हैं तो ज़रूर उसमें कलाकार उस सिचुएशन को सामने रख के उसमें खो के और उसके उसको गाने को उस किस्म से रेंडरिंग करता है। अगर आप लोगों को याद हो तो मोतीलाल पहले अपने गाने खुद गाया करते थे।
जी।
वो पहली पिक्चर थी जिसमें उन्होंने प्लेबैक लेने की यानी शर्त मंजूर कर ली थी और हमने साहब ये गाना रिकॉर्ड कर दिया। जब हमने ये गाना रिकॉर्ड किया तो पिक्चर कंप्लीट होने के बाद ये तय किया गया कि उसमें से ये गाना निकाल दिया जाए। तो हम मज़हर ख़ान साहब के पास गए जो उन इस पिक्चर के प्रोड्यूसर थे, और हमने उनसे पूछा कि भाई ये गाना इसमें से क्यों निकाल दिया जा रहा है। तो वो कहने भाई बात यह है कि मोतीलाल जो हैं ये अक्सर चंचल किस्म के करेक्टर करते हैं, बॉयस्ट्रस करेक्टर्स करते हैं, और इनके करेक्टर को ये सैड सॉन्ग सूट नहीं होता है।
जी।
तो हम हमारा बड़ा दिल टूट गया, हम बड़े उदास हुए। हमने उनसे कहा मज़हर भाई हमारी एक इल्तिजा है कि आप ये गाना रहने दीजिए। कहने भाई ये चलेगा नहीं, ये बड़ा बोर करता है ये गाना और ये पिक्चर के अंदर ड्रैग करता है ये। हमने कहा कि आप रहने दीजिए, ये हमारी रिक्वेस्ट है। तो खैर उन्होंने बड़ी जद्दोजहद के बाद इस चीज़ के ऊपर वो एग्री किया कि भाई हम एक वीक रखेंगे और अगर पब्लिक को ये गाना पसंद आया तो इसे कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो इसे पिक्चर में से निकाल दिया जाएगा।
हम्म। लेकिन शायद आप भी ये मानेंगे कि ज़्यादातर गीत बिल्कुल नहीं चल पाए हैं।
जी।
क्या धुन से या गीत के शब्दों से आपको पहले इसका कुछ अंदाज़ा हो जाता है? क्या अपनी शैली और पसंद के मुताबिक धुन में या शब्दों में कोई फेरबदल आप कर पाते हैं?
फेरबदल तो हम नहीं कर पाते जी, क्योंकि वो तो एक म्यूज़िक डायरेक्टर का काम होता है और उनकी बंदिश होती है। मगर हाँ, कुछ थोड़ा सा एक इंट्यूशन ज़रूर हो जाती है कि ये गाना नहीं चलेगा।
फिर भी आप उसे गाने पर मजबूर हो जाते हैं।
हाँ जी, पेट है। <laughs>